एक कुत्ता जो कि एक मिनट में 27 से 28 सांस लेता है, वह 10 से 12 साल तक जीता है। वहीं पर एक इंसान एक मिनट में 16 से 20 सांस लेता है और वह 80 से 100 साल तक जीता है। लेकिन एक कछुआ जो कि एक मिनट में सिर्फ 5 से 6 बार सांस लेता है, वह 500 से 600 सालों तक जीता है। इससे स्पष्ट है कि जिस जीव की सांसों की संख्या जितनी कम होती है, वह उतनी ही लंबी आयु तक जी सकता है। इसी चीज को समझकर हमारे पूर्वजों ने सांसों की संख्या को कम और उसकी गहराई को ज्यादा करने के विज्ञान पर काम करना शुरू कर दिया था, क्योंकि वह समझ गए थे कि इंसान को जीने के लिए साल या महीने नहीं, बल्कि एक निश्चित संख्या में सांस मिलती है। सांसों के लेने की गति को कम करके उम्र को लंबा किया जा सकता है, लेकिन सांसों के धीमा और लंबा होने की यह गति प्राकृतिक रूप से होनी चाहिए। यदि हम जोर से गहरी सांस लेते हैं तो तेज प्रवाह के साथ शरीर के अंदर बैक्टीरिया नष्ट होने लगते हैं। कोशिकाओं की रोगों से लड़ने की क्षमता भी बढ़ जाती है। बोन मैरो में नए रक्त का निर्माण होने लगता है, आंतों में जमा मल विसर्जित होने लगता है, मस्तिष्क की जागरूकता लौट आती है, जिससे स्मरण शक्ति दुरुस्त हो जाती है। आजकल अधिकतर लोगों की सांस उखड़ी और बिखरी हुई रहती है। लोगों को यह पता ही नहीं चलता कि उनकी सांसें किस प्रकार चल रही हैं। जब क्रोध का भाव उठता है तो सांस बदल जाती है, वहीं पर जब काम वासना का भाव उठता है तब भी सांस बदल जाती है। हमारे प्रत्येक भाव और विचार के साथ हमारी सांसें भी बदलती रहती है। इसके साथ हमारे खान-पान और रहन-सहन से भी यह बदलती रहती है। पूरा योग विज्ञान ही सांसों को सही तरीके से लेने पर टिका हुआ है। एक योगी अपनी भावनाओं को नहीं दबाता, बल्कि वह अपनी सांसों पर नियंत्रण हासिल करता है और सांसों को नियंत्रित करते ही वह अपने मन पर भी नियंत्रण पा लेता है। जिस आदमी का मन उसके नियंत्रण में होता है, उसके पास उसकी सभी समस्याओं का समाधान होता है। ऊर्जा हमारे चारों तरफ है, इसे कितनी मात्रा में लेना और छोड़ना है ये एक योगी अच्छी तरह से जानता है और वह इस काम पर बहुत हद तक महारत हासिल कर लेता है। इसीलिए वह प्राण ऊर्जा का उपयोग अपनी जरूरत के हिसाब से कर सकता है और खुद को दीर्घायुवान बना सकता है। अगर आप अपने शरीर को स्वस्थ रखना चाहते हो, सामान्य से अधिक क्षमता चाहते हो, तेज बुद्धि चाहते हो, तो आपको अपनी सांसों को समझना होगा, उन्हें नियंत्रित करना होगा और उन्हें नियंत्रित करते ही आपके जीवन में सब कुछ व्यवस्थित हो जाएगा और परेशानी जैसी कोई चीज आपके जीवन में बचेगी ही नहीं। हमारी सांसें हमारे अंदर का क्रोध, चिंता, जलन, अहंकार, बदला लेने की भावना, ये सभी हमारी सांसों के हिसाब से ही चलता है। अगर हमारी सांसों पर हमारा नियंत्रण हो तो ये सभी विकार हमारे नियंत्रण में होते हैं।
अगर आपने कभी किसी बच्चे को सोता हुआ देखा हो तो आपने अनुभव किया होगा कि जब वह बच्चा सांस अंदर लेता है तो उसका पेट फूलता है और जब सांस छोड़ना है तो पेट पीछे जाता है, यानी बच्चा अपने पेट के नीचे नाभि से सांस लेता है, जो कि सांस लेने का सबसे प्राकृतिक और सही तरीका है। अपनी गहरी और लंबी सांस की वजह से बच्चे का मन उत्साहित और हल्का रहता है और उसका शरीर ज्यादा प्राकृतिक तरीके से काम करता है। बच्चा अपने मन में किसी बात को ज्यादा लंबे समय तक नहीं रखता और ना ही वह किसी से ज्यादा लंबे समय तक गुस्सा रहता है। अगर उसे किसी गलती पर डांट या मार दिया जाए तो वह कुछ समय बाद उसे भी भूलकर अपने खेल में मग्न हो जाता है। बच्चा इतना सरल इसीलिए हो पाता है क्योंकि उसकी सांसें प्राकृतिक रूप से चलती है। इंसान ने अपने जीवन में कुछ प्राकृतिक परिवर्तन कर अपनी सांसों को छोटा कर लिया है। वह पेट की बजाय अपने सीने से सांसों को लेता है। हम जितनी छोटी सांस लेते हैं उतनी चिंता और बकवास से भरे रहेंगे। हमारी सांसें जितनी लंबी और गहरी होगी, हम उतने ही खुश और शांत रहेंगे। अगर एक मिनट में ली जाने वाली सांसों की संख्या नौ से कम हो जाए तो पेड़ और वनस्पति जो कार्य कर रहे हैं उन्हें समझना हमारे लिए आसान हो जाएगा। अगर हमारी सांसें एक मिनट में छह से कम हो जाती है तो बेजान चीज कैसे काम करती है यह समझना हमारे लिए आसान हो जाएगा। बेजान चीजों के कंपन और उनसे जुड़ी दुनिया हमारे लिए स्पष्ट हो जाती है। हम जो सांस अंदर लेते हैं उसकी लंबाई दस अंगुल होती है और सांस बाहर निकालते समय इसकी लंबाई बारह अंगुल हो जाती है। यहां एक अंगुल का मतलब एक अंगुली जितनी मोटाई होती है। हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में कुछ काम ऐसे होते हैं जिन्हें करते समय जितनी लंबी सांस अंदर जाती है उससे कई गुना ज्यादा लंबी सांस बाहर निकल जाती है। भोजन करते समय बाहर निकलने वाली सांसों की लंबाई सोलह से सत्रह अंगुल होती है। तेज चलते समय सांसों की लंबाई बाईस से चौबीस अंगुल हो जाती है। दौड़ते समय निकलने वाली सांसों की लंबाई पैंतालीस से पचास अंगुल तक पहुंच जाती है। संभोग करते समय पचास से साठ अंगुल तक पहुंच जाती है। सोते समय नींद में बाहर निकलने वाली सांसों की लंबाई साठ से सत्तर अंगुल तक पहुंच जाती है। इसलिए हमारे शास्त्रों में काम और क्रोध पर नियंत्रण रखने की बात कही गई है। स्वर शास्त्र के अनुसार यदि बाहर निकलने वाली प्राण वायु की लंबाई एक अंगुल कम हो जाए तो व्यक्ति निष्काम हो जाता है, यानी उसके अंदर काम वासना खत्म होने लगती है। दो अंगुल कम होने से आनंद की प्राप्ति होती है। तीन अंगुल कम होने से लेखन शक्ति बढ़ती है। चार अंगुल कम होने से वाक्य सिद्ध प्राप्त हो जाती है। पांच अंगुल कम होने से आदमी को दूर दृष्टि प्राप्त होती है। छह से सात अंगुल कम होने से अति तीव्र गति से चलने की शक्ति आ जाती है, जिससे वह कुछ ही पलों में एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंच सकता है।
आठ अंगुल कम होने से मनुष्य को आठों सिद्धियां प्राप्त हो जाती हैं। सांसों की लंबाई बारह अंगुल कम होने पर योगी को इच्छा मृत्यु प्राप्त हो जाती है। फिर वह जब चाहे तब तक खुद को जीवित रख सकता है, लेकिन यह सोई हुई शक्तियां केवल तभी जागृत होगी जब मन में इन्हें जागृत करने की अभिलाषा होगी।